Hello everyone, welcome back to Himachal success book. इस सेशन में हम 19 से 26 December 2021 के हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। ध्यान रखिएगा, इस सेशन में हम सिर्फ हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर ही डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो PDF है वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम पे सर्च कीजिएगा HimachalSuccessBook, वहाँ से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर की तो आप इंस्टाग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं और फेसबुक पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, which team has won Vijay Hazare trophy for first time? किस टीम ने पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी जीती है? किसने जीती है? ये जीती है हिमाचल प्रदेश ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। तो हिमाचल प्रदेश के लिए काफ़ी प्राउड का मोमेंट है कि हिमाचल प्रदेश की जो क्रिकेट टीम है उन्होंने फर्स्ट एवर डोमेस्टिक टाइटल जीता है और ये जीता है विजय हजारे ट्रॉफी का। और ये जो टाइटल था 2021-22 का सेशन का था। और अभी जो विजय हजारे ट्रॉफी हुई ये ट्वेंटियथ एडिशन चला हुआ था, ट्वेंटियथ सेशन चला हुआ था। इसमें हिमाचल प्रदेश ने फाइनल में तमिलनाडु को हराया। इसमें हमारे हिमाचल प्रदेश की तरफ से जो मैन ऑफ the match रहे वो रहे शुभम अरोरा। ये हैं शुभम अरोरा और ये हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। इसके अलावा जो हिमाचल प्रदेश क्रिकेट टीम के कैप्टन हैं वो हैं ऋषि धवन और ये मंडी के रहने वाले हैं। बात करें विजय हजारे ट्रॉफी की तो इसका इनॉग्रल एडिशन यानी कि पहला एडिशन हुआ था 1993-94 सेशन में और उसके बाद वर्ष 2001 और 2 के सेशन तक इसमें जोन वाइज ही क्रिकेट खेली जाती थी, यानी कि जो भी टीमें थी उन्हें जोन वाइज डिवाइड किया गया था और जोन वाइज ही फाइनलिस्ट डिक्लेयर किए जाते थे। लेकिन वर्ष 2002 और 3 वाले सेशन में जो विजय हजारे ट्रॉफी का मैच हुआ, जो हमारी ये पूरा का पूरा टूर्नामेंट हुआ, उसमें सभी टीमें इकट्ठी खेली और एक फाइनलिस्ट को डिसाइड किया गया कि पूरे इंडिया में कौन फाइनलिस्ट होगा। और ये जो विजय हजारे ट्रॉफी है 50 ओवर का इसमें मैच होता है, क्रिकेट मैच होता है और इसे रणजी का वनडे फॉर्मेट भी कहा जाता है। और इसमें जो मोस्ट सक्सेसफुल टीम है वो है तमिलनाडु, जिसे अभी हिमाचल प्रदेश ने हराया और तमिलनाडु 5 बार जीत चुका है और पहला एडिशन भी तमिलनाडु ने ही जीता था। और अभी करंटली जो चैंपियन है 2021-22 के एडिशन के जो चैंपियन है वो है हिमाचल प्रदेश। ध्यान रखिएगा, हिमाचल प्रदेश ने पहली बार ये टाइटल जीता है। Who has won bronze medal in the International Ski Federation Alpine Ski Competition held at Europe? Europe में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय स्की संघ अल्पाइन स्की प्रतियोगिता में कांस्य पदक किसने जीता है? किसने जीता है? ये है Aanchal Thakur. Option A correct answer है। आंचल ठाकुर मनाली की रहने वाली हैं और इन्होंने यूरोप के मॉन्टेनेग्रो में इंटरनेशनल स्की फेडरेशन के द्वारा जो अल्पाइन स्की कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया गया था, इसके अंतर्गत जो जायंट स्लैलोम इवेंट था उसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ध्यान रखिएगा, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और ये पहले इंडियन वुमेन्स की एथलीट बन चुकी हैं जिन्होंने कि दो बार ये इंटरनेशनल इवेंट में मेडल जीता। इससे पहले इन्होंने वर्ष 2018 में भी ब्रॉन्ज मेडल जीता था। At which place did Chief Minister Jairam Thakur perform Beas Aarti, which was a part of Meri Beas Jeevan Ki Aas programme? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस स्थान पर ब्यास आरती की जो मेरी ब्यास जीवन की आस कार्यक्रम का एक हिस्सा था? तो कहाँ पर परफॉर्म की गई? ये की गई मंडी में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा मंडी टाउन में, जो कि ब्यास नदी के किनारे स्थित है, वहाँ पर मेरी ब्यास जीवन की आस इस इवेंट के अंतर्गत ब्यास आरती परफॉर्म की। आप इमेज में देख सकते हैं।
और इसे ऑर्गेनाइज किया गया था हिमाचल प्रदेश के जल शक्ति डिपार्टमेंट द्वारा और इसे ऑर्गेनाइज किया गया था आज़ादी के अमृत महोत्सव के नदी उत्सव के अंतर्गत। तो ध्यान रखिएगा, इसमें थीम भी याद रखिएगा, थीम थी मेरी ब्यास जीवन की आस और इसे आज़ादी के अमृत महोत्सव के नदी उत्सव के अंतर्गत ऑर्गेनाइज किया गया था। इसके अलावा मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा एकादश रुद्रा टेम्पल जो कि मंडी टाउन में स्थित है, वहाँ पर भी पूजा परफॉर्म की गई। तो ध्यान रखिएगा, कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि एकादश रुद्रा टेम्पल कहाँ स्थित है, तो ये मंडी टाउन में स्थित है। इसके अलावा हिमाचल सरकार को एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रोजेक्ट के अंतर्गत ब्यास नदी के जितने भी घाट हैं उनको डेवलप करने के लिए इक्कीस सौ करोड़ रुपए की फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दी गई है। बात करें ब्यास नदी की, जहाँ पर कि ब्यास आरती परफॉर्म की गई, इसका वैदिक नाम है अर्जी किया, संस्कृत नाम है विपाशा और ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में ब्यास कुंड से उद्गम होती है। जो इसका उद्गम स्थान है वो ब्यास कुंड है जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के बाद ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में एंटर करती है बजौरा नामक स्थान पर। उसके बाद ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में एंटर करती है संदोल नामक स्थान पर और ये हिमाचल प्रदेश को छोड़ती है मिर्थल नामक जगह पर। इसके बाद ये पंजाब में जाकर हरिके पत्तनम नामक जगह पर सतलुज नदी के साथ मर्ज होती है और टोटल हिमाचल प्रदेश में 256 किलोमीटर तक ये ट्रैवल करती है और जो इसकी पूरी की पूरी लेंथ है ऑल ओवर हिमाचल और हिमाचल के आउटसाइड मिला के तो ये है 460 किलोमीटर। और इसकी जो ट्राइब्यूटरीज हैं वो है पार्वती, पतली कुहल, मनोनी, लूनी, हारला, ऊहल, तीर्थन, सैंज, सुकेती, गज, चक्की, बाणगंगा, बनेर, आवा, सोनखड, न्यूगल, फोजल, सरवती और हंसा। तो ट्राइब्यूटरीज का ध्यान रखिएगा, कभी एग्जाम में पूछ लेते हैं कि ये ट्राइब्यूटरी कौन सी नदी की है, तो इनका भी ध्यान रखिएगा। Which district administration had decided to give jute bags to tourists for putting waste and stop littering in the open? किस जिला प्रशासन ने पर्यटकों को कूड़ा डालने और खुले में कूड़ा डालने से रोकने के लिए जूट के थैले देने का निर्णय लिया है? तो किसने किया है? देखिए, जब भी हिमाचल प्रदेश में कोई ऐसा कार्य करना होता है जिसमें कि पर्यावरण संरक्षण करना हो या फिर पर्यावरण में सफाई का पूरा ध्यान रखना हो, तो सबसे पहले जो मेजर डिसीजन लिए जाते हैं वो लिए जाते हैं लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, लाहौल स्पीति। तो देखिए, जब से अटल टनल का निर्माण हुआ है और अटल टनल खोली गई है, उसके हमें बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन कुछ नुकसान उसमें देखने को ये मिलते हैं कि जो भी टूरिस्ट हिमाचल प्रदेश घूमने के लिए आते हैं और वो अटल टनल के थ्रू लाहौल स्पीति जाते हैं, तो नदियों के किनारे और हर जगह पर कहीं कहीं कर वो वो कूड़ा फेंकते हैं, खास करके प्लास्टिक वेस्ट काफ़ी ये स्प्रेड करते हैं। तो इन चीज़ों को रोकने के लिए जो हिमाचल प्रदेश में लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने डिसाइड किया है जितने भी टूरिस्ट अटल टनल के थ्रू लाहौल स्पीति में एंटर करेंगे उन्हें जूट के बैग्स दिए जाएंगे, इस तरह के थैले दिए जाएंगे। इसमें वो जो भी इनका कूड़ा कचरा होगा वो डालेंगे और बाद में उन्हें डस्टबिन में डाला जाएगा। और ये जो जूट के बैग्स हैं, जब वे वापस आ जाएंगे घूम के लाहौल स्पीति में अटल टनल के थ्रू, तो वापस वहाँ पर ये बैरियर पर इनके बैग जो हैं ये ले लिए जाएंगे। इसके अलावा लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा लगभग दस हज़ार जूट के बैग्स का ऑर्डर दिया गया है।
What was the theme of the district level river festival organised under Azadi ka Amrit Mahotsav in Kullu? Kullu में आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत आयोजित जिला स्तरीय नदी महोत्सव का विषय क्या था? तो क्या था? तो कुल्लू में ब्यास नदी के किनारे ही ये मनाया गया और ये आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत ऑर्गेनाइज किया गया था। ये डिस्ट्रिक्ट लेवल रिवर फेस्टिवल था। इसमें जो थीम थी वो ब्यास नदी से रिलेटेड ही होगी, तो वो थी मेरी ब्यास जीवन की आस। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। तो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में रिवर फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया और इसकी जो थीम थी वो रखी गई थी मेरी ब्यास जीवन की आस। और कुल्लू में एक नेचर पार्क है मोहल नामक जगह पर, वहाँ पर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। इसके अलावा एक महाआरती भी परफॉर्म की गई। The only test match played at the Dharamshala stadium was played between India and which country? Dharamshala stadium में खेला गया एकमात्र टेस्ट मैच भारत और किस देश के बीच में खेला गया था? तो किसके बीच में खेला गया था? ये इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया था। तो न्यूज़ में क्यों है? तो लगभग पाँच वर्षों बाद अब हिमाचल प्रदेश का जो क्रिकेट एसोसिएशन का स्टेडियम है धर्मशाला में, वहाँ पर कोई इंटरनेशनल क्रिकेट मैच होगा। तो जो बीसीसीआई है उनके द्वारा ये डिसाइड किया गया है कि मार्च 2022 में इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक टी ट्वेंटी मैच वहाँ पर ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। और इसकी जानकारी दी गई जो हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं अरुण कुमार धूमल, उनके द्वारा दी गई। इसके अलावा अरुण कुमार धूमल ये बीसीसीआई के ट्रेजरर भी हैं। इसके अलावा बात करें कौन कौन से मैच हुए, काफ़ी बार एग्जाम में देखा गया है ये क्वेश्चन की पहला मैच कौन सा हुआ, किसके बीच में हुआ। तो एकमात्र टेस्ट मैच खेला गया है और वो हुआ है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में वर्ष 2017 को। पहला ओडीआई मैच खेला गया था, मेंस की है ये, पहला जो ओडीआई मैच खेला गया था वो वर्ष 2013 में इंडिया और इंग्लैंड के बीच में खेला गया था। पहला टी ट्वेंटी मैच वर्ष 2015 में इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में खेला गया था। और first women T twenty match जो था वो इंडिया और इंग्लैंड के बीच में वर्ष 2016 को खेला गया था। इसके अलावा बात करें इस क्रिकेट स्टेडियम के बारे में जो कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के धर्मशाला में स्थित है, इसे कहते हैं हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम। वर्ष 2003 में इसकी स्थापना की गई थी और जो हिमाचल प्रदेश की क्रिकेट टीम है उसकी रणजी ट्रॉफी का होम ग्राउंड भी यही है। इसके अलावा किंग्स इलेवन पंजाब जो कि आईपीएल की टीम है उसका भी होम स्टेडियम यही है, यानी कि उसका जो मोहाली का होम स्टेडियम है, इसके अलावा इस धर्मशाला के होम स्टेडियम, धर्मशाला के ग्राउंड को भी होम स्टेडियम के रूप में उपयोग किया जाता है। और पहली इंटरनेशनल टीम जो यहाँ पर मैच खेली थी वो वर्ष 2005 में खेली थी और वो थी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम। इन्होंने इंडिया ए के खिलाफ यहाँ पर एक वार्म अप मैच खेला था। इसके अलावा नवंबर 2015 में जो धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम है इसे एक टेस्ट वेन्यू के रूप में मान्यता प्रदान की गई थी। Where is the Handa Kundi cow sanctuary in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में हांडा कुंडी गाय अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है? ये है नालागढ़ में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। देखिए जो नालागढ़ में हांडा कुंडी काउ सेंचुरी है ये भी न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जितने भी यहाँ पर पशु हैं उनके मैनेजमेंट करने के लिए फंड्स की काफ़ी कमी हो चुकी है, इसलिए ये न्यूज़ में है। तो ध्यान रखिएगा हांडा कुंडी काउ सेंचुरी ये नालागढ़ में स्थित है। फरवरी 28 2021 को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था और लगभग यहाँ पर 500 पशु रखे गए हैं। अभी फंड्स की कमी हो चुकी है क्योंकि अब देखते हैं कि किस तरह से मैनेज कर पाते हैं।
The progressive agri leadership summit 2021 was held at which place? प्रगतिशील कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2021 किस स्थान पर आयोजित किया गया था? तो कहाँ किया गया था? ये किया गया है नौनी में, जो कि सोलन में स्थित है। प्रोग्रेसिव एग्री लीडरशिप समिट 2021 इसे ऑर्गेनाइज किया गया था डॉक्टर वाई एस परमार यूनिवर्सिटी, जो कि सोलन के नौनी में स्थित है। और इसमें चीफ गेस्ट बने थे हमारे केंद्रीय फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी मिनिस्टर पुरुषोत्तम रूपाला, ये हमारे चीफ गेस्ट थे। और ये जो प्रोग्रेसिव एग्री लीडरशिप समिट 2021 थी, इसे ऑर्गेनाइज किया गया था कृषि उद्यमी कृषक विकास चैम्बर के द्वारा, और इन्होंने जो नॉन यूनिवर्सिटी है उसके साथ मिलकर इसे ऑर्गेनाइज किया था। इसके अलावा इसमें ऑर्गेनाइजेशन में Sikkim state cooperative supply and marketing federation limited, इन्होंने भी इन तीनों ने इसको मिलकर साथ में ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ध्यान रखिएगा, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए जो प्रोग्रेसिव एग्री लीडरशिप समिट है कौन सी स्टेट के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज की गई, तो सिक्किम करेक्ट आंसर टिक कीजिएगा, क्योंकि जो सिक्किम की state cooperative supply and marketing federation है उनके द्वारा भी इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। और जो हमारे पुरुषोत्तम रूपाला हैं, जो कि फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी मिनिस्टर हैं, इनकी ये जो राज्यसभा के सांसद हैं गुजरात से। Which state has bagged awards for soil health and best initiative in agriculture marketing and practices during Progressive Agri Leadership Summit 2021? Progressive agri leadership summit 2021 के दौरान किस राज्य ने मृदा स्वास्थ्य और कृषि विपणन और प्रथाओं में सर्वश्रेष्ठ पहल के लिए पुरस्कार जीता है? किसने जीता है? ये जीता है हिमाचल प्रदेश ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। देखिए, जो ये प्रोग्रेसिव एग्री लीडरशिप समिट 2021 हुई नॉन यूनिवर्सिटी में, इसमें एक सेशन था जिसका नाम था peri urban agriculture realising potential for resilient and enterprising ecosystem. इसके अंतर्गत टोटल 42 अवार्ड्स दिए गए, जिसमें हिमाचल प्रदेश को अवार्ड मिला और ये मिला सॉइल हेल्थ और best initiative in agriculture marketing practices में। इसके अलावा हरियाणा को मिला risk management and initiative in brand development में, जम्मू कश्मीर को मिला सैफरन प्रमोशन यानी कि केसर के प्रमोशन और प्रोडक्शन के लिए, पंजाब को मिला क्रॉप रेजिड्यू मैनेजमेंट के लिए, उत्तर प्रदेश को मिला best initiative in animal health में और उत्तराखंड को मिला ऑर्गेनिक फार्मिंग में। Which of the following has been honoured with Shiksha Bhushan award by CM Jairam Thakur? निम्नलिखित में से किसे मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा शिक्षा भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किसे किया गया है? तो ये किया गया है प्रोफेसर कपिल कपूर, डॉक्टर बद्री प्रसाद पंचोली और रेणु धांधेकर, इन तीनों को यह अवार्ड दिया गया है। करेक्ट आंसर है option D, all of above. तो एक फंक्शन था जिसका नाम था अखिल भारतीय शिक्षक महासंघ और ये ऑर्गेनाइज किया गया था शिमला के कुफरी में, और वहाँ पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और एक रिलीजियस गुरु हैं ज्ञानानंद महाराज, उनके द्वारा शिक्षा भूषण अवार्ड दिए गए और ये दिए गए प्रोफेसर कपिल कपूर, डॉक्टर बद्री प्रसाद पंचोली और रेणु धांधेकर, इन तीनों को यह अवार्ड दिया गया।
Who has been honoured with Himratan award by education minister Govind Singh Thakur? शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर द्वारा हिमरत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? किसे किया गया है? ये है Nandlal Sharma. Option A correct answer है। नंदलाल शर्मा ये सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड के चेयरमैन हैं और इन्हें जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं हिमाचल प्रदेश के गोविंद सिंह ठाकुर, उनके द्वारा हिमरत्न से सम्मानित किया गया है। देखिए, एक फंक्शन था जिसका नाम था promoters of social and culture heritage of Himachal Pradesh. उस फंक्शन में हिमरत्न से सम्मानित किया गया है नंदलाल शर्मा को, जो कि चेयरमैन है सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड के। अच्छा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा जो गोविंद सिंह ठाकुर हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, इनका विधानसभा क्षेत्र क्या है। इसके अलावा जो सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड है, इसकी स्थापना वर्ष 1988 में नापता जाखड़ी पावर कॉरपोरेशन के रूप में की गई थी और हेडक्वार्टर है इसका शिमला में। Who has been awarded Indian Icon 2021 Cardiac Sciences for contribution to cost effective management for cardiovascular disease? हृदय रोग के लागत प्रभावी प्रबंधन में योगदान के लिए इंडियन आइकन 2021 हृदय विज्ञान से किसे सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? यह है डॉक्टर दीपक पुरी, इन्हें सम्मानित किया गया है। डॉक्टर दीपक पुरी शिमला के रहने वाले हैं और कार्डियक सर्जन हैं, यानी कि हृदय रोग से ये विशेषज्ञ हैं। इन्हें Indian icon 2021 cardiac sciences award से सम्मानित किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि जो भी कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हैं, हमारे हृदय रोग संबंधित जो रोग हैं, उनकी जो कॉस्ट मैनेजमेंट है उसे इफेक्टिव तरीके से इन्होंने किया है, इसीलिए इन्हें ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अवार्ड का नाम याद रखिएगा, Indian icon 2021 cardiac sciences. इसके अलावा जो डॉक्टर दीपक पुरी हैं, ये कार्डियो मेडिसिन ये एक संस्था है, इसके ये फाउंडर चेयरमैन भी हैं। Khel Mahakumbh which was inaugurated by Vidhan Sabha deputy speaker Hansraj Chauhan started at which place? Khel Mahakumbh जिसका उद्घाटन विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज चौहान ने किया, किस स्थान पर शुरू हुआ? तो कहाँ पर शुरू हुआ? ये हुआ हमीरपुर के खरवार में। तो हमीरपुर के खरवार में खेल महाकुंभ का उद्घाटन किया गया हमारे हिमाचल प्रदेश विधानसभा के जो डेप्यूटी स्पीकर हैं हंसराज चौहान, उनके द्वारा। देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है ये खेल महाकुंभ, क्योंकि वर्ष 2018 में जो हमारे प्रेजेंट में केंद्रीय स्पोर्ट्स और इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर, उनके द्वारा ये खेल महाकुंभ का उद्घाटन आयोजित किया गया था, यानी कि शुरू किया गया था, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और इस वर्ष लगभग 2100 पार्टिसिपेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया। At which places General Administration Department of Himachal Pradesh has opened grievance redressal cells? Himachal Pradesh के सामान्य प्रशासन विभाग ने किन स्थानों पर शिकायत निवारण प्रकोष्ठ खोले हैं? तो कहाँ खोले हैं? ये खोले हैं दिल्ली और चंडीगढ़ में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। तो जो हिमाचल प्रदेश का जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है, उनके द्वारा ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल यानी कि शिकायत निवारण कोष्ठ यहाँ पर खोले गए हैं। तो कहाँ खोले गए हैं? ये खोले गए हैं न्यू दिल्ली के हिमाचल सदन में और चंडीगढ़ के हिमाचल भवन में। देखिए हिमाचल प्रदेश के जो भी लोग बाहर रहते हैं दिल्ली और चंडीगढ़ में, अगर उन्हें भी कोई भी समस्या है तो वो कंप्लेंट लिखवा सकते हैं अपनी इन नंबर्स पे, और इसके लिए एक शिकायत निवारण सेल खोला गया है और ये हिमाचल सदन न्यू दिल्ली और हिमाचल भवन चंडीगढ़ यहाँ पर खोला गया है। ध्यान रखिएगा ये नंबर दिए गए हैं, इन पर कॉल कर सकते हैं।
At which place a tourism related skill development training programme sponsored by the tourism department was organise recently? हाल ही में पर्यटन विभाग द्वारा प्रायोजित एक पर्यटन संबंधी कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम किस स्थान पर आयोजित किया गया? तो कहाँ किया गया? ये किया गया उदयपुर में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अच्छा, ध्यान रखिएगा ये लाहौल स्पीति वाला उदयपुर नहीं है, ये चंबा वाला उदयपुर है। तो चंबा के उदयपुर में ऑर्गेनाइज किया गया था ये tourism related skill development programme. In which district Ravi river Mahotsav was organised under Azadi ka Amrit Mahotsav? आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत किस जिले में रावी नदी महोत्सव का आयोजन किया गया? तो कहाँ किया गया? ये किया गया चंबा में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। तो चंबा में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत 22 और 23 दिसंबर को रावी रिवर महोत्सव सेलिब्रेट किया गया, इसका आयोजन किया गया। इसके अंतर्गत लोगों को अवेयर किया गया कि किस तरह से नदियों का कंजर्वेशन किया जा सकता है और किस तरह से हम अपनी रावी रिवर को क्लीन कर सकते हैं। बात करें रावी रिवर की, इसका वैदिक नाम है पुरुषानी, संस्कृत नेम है इरावती और ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के बड़ा बंगाल से ओरिजिनेट होती है। बड़ा बंगाल जो है ये धौलाधार रेंज में स्थित है और हिमाचल प्रदेश में लगभग 158 किलोमीटर तक ये फ्लो करती है और इसकी टोटल लेंथ जो है वो 720 किलोमीटर है। 720 किलोमीटर यानी कि 158 हिमाचल प्रदेश में है और हिमाचल प्रदेश के बाहर ये 720 टोटल किलोमीटर इसकी लेंथ है। और हिमाचल प्रदेश में जो इसका कैचमेंट एरिया है वो है 5450 स्क्वायर किलोमीटर। और चंबा को ये खेड़ी नामक स्थान पर ये लीव करती है और जम्मू कश्मीर में ये एंटर करती है और चंबा में लगभग 130 किलोमीटर तक ये फ्लो करती है। और जो अलेक्जेंडर के हिस्टोरियंस थे, इतिहासवादी थे, उनके द्वारा इसे हिड्रेस्टर और हुडियस नाम दिया गया था। इसके अलावा पाकिस्तान में जाकर ये चिनाब नदी से मिलती है और इसकी जो ट्राइब्यूटरीज हैं वो है भादल, सियूल, बैरा, तंतगिरी, साहो, भुदिल, तुंडाह, बलजेदी, चिरचिंद और नुला, ये इसकी ट्राइब्यूटरीज हैं। In which place ice hockey training camp for children was organise recently? हाल ही में किस स्थान पर बच्चों के लिए आइस हॉकी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया था? तो कहाँ किया गया था? ये काजा में किया गया था। काजा कहाँ है? लाहौल स्पीति में। National women's ice hockey championship 2022 is propose to held at which place on January 16? राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन 16 जनवरी को किस स्थान पर किया जाना प्रस्तावित है? तो प्रस्ताव रखा गया है और इसके लिए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर काफ़ी प्रयत्न कर रहे हैं कि यहाँ पर ऑर्गेनाइज हो जाए। तो कहाँ पर यह प्रयत्न किया जा रहा है? ये किया जा रहा है काजा में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। तो national women's ice hockey championship 2022 ये प्रपोज है, यानी कि प्रस्तावित है कि 16 जनवरी को इसे काजा में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। काजा जो है लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और अगर ये ऑर्गेनाइज हो गया तो पहली बार कोई नेशनल इवेंट जो है यहाँ पर ऑर्गेनाइज होगा। इसके अलावा national women's ice hockey development camp 25 दिसंबर को यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया और आइस हॉकी ट्रेनिंग कैंप बच्चों के लिए भी अभी यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया था।
At which place chief minister Jairam Thakur inaugurated eat right mela? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस स्थान पर ईट राइट मेले का उद्घाटन किया? तो कहाँ किया? ये किया कुल्लू के ढालपुर मैदान में। ये थी हमारी डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HimachalSuccessBook और वहाँ से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.